करताना सोबताज महाराष्ट प्रदेश कांग्रेच चे अदेक्ष नानाबाव पटोले अकील भार्थी आदिवाशी कांग्रेच चे अदेक्ष शिवाजी राओ मोगे साहिब वसंजी पुरके साहिब अने या सभा मंटा करे अपले सगड़ाना महारका दर्शन करना सेटी आदर निया राओल जी गांधी आपले फिकानी यहता है त्या करिता बोलो भगवान बिर्शाम उंडा की जै राओल जी गांधी आगे बडो हम तुमारे साथ है राओल जी गांधी संगर्श करो हम तुमारे साथ है बारत जोडो नपरत तोडो नपरत तोडो नपरत यहां पर शिर्फ महाराष्ट्र के नहीं पूरे भारत जी प्रतिनिदी आदिवाशियों के प्रतिनिदी आये है और आप यह पहली बार भारत जोडो यात्रा के दर्म्यान में आदर निया बिर्शाम उंडा जी का या जैन्दी का का रेक्राम अपन सग्ड़ा निखाली पुन्ना एक दा जोर्दा टाले चा करकला बने आदर निया राउल जी गांधी आँचा स्वागत करू या जोर्दा टाले चा करू आदर निया राउल जी गांधी आंसर वाध्या वाध्या प्लीज गूपरा बंद करा वाध्या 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 बंद करा प्लीज विनं सब्सक्राइब कांग्रेश कमिडी चे अध्यक्ष करमंजय आधर निया राहूल जी गांधी आपने एक कांग्रेश में आधिवाश्यों के पहिचान दी आपने पहली बार आपने पहली बार कांग्रेश में आधिवाश्यों के पहिचान के लिए आल इंडिया आधिवाशी कांग्रेश करके इसा नाम दिया इसलिए हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं एक अलग आइडेंटिटी हमको दिये है अनि मनों ऐसे कांग्रेश के बारे में आधिवाशी के बारे में गांधी विचारदारा और गांधी परिवार या हर्दम उन्हें चाहता है आधिवाशी को चाहता है इसलिए मैं आधर निया शिवाश्रा मोगे साथ आधिवाशी तरह योगर जी मिना चविंद्र जी कर्मा यहां के अमिज जी जनक डाक्टर मिर्जा इंद्रनी जी नाइक यहां परिवाशी को पीद उपट्टा एक मोमेंटो और पुष्पगुच्चा देकर उनका स्वागत करेंगे ऐसे मैं उनसे बिंति करता हूँ यहां यह सत्कार हमारे तमाम गोर गरिवाशी पिछड़े हुए आधिवाशी की तरफ से जो इस आधिवाशी को न्याइदेनी की भूमी का कांग्रेश विचारदारा और गांधि घराना कर रहा है इसलिए हम दिल और यह कभी भी मदद नहीं करेंगा तो सिर्फ कांग्रेश को मदद करेंगा यह हमारी पूरे आत्म विश्वास के साथ हम कहते हैं या नंतर या मंचार उपस्ति तसलेले आधर निया प्रदेश अदेक्षा नाना बाव पटोले साहिब यहां सो यांचा जितंद्र जी मोगे है पुष्पक गुच्चा नी प्युणा दुपट्टा देऊन स्वागात करती ला समित्याना विननती करतो है या मंचार उपस्ति तसलेले आधर निया CLP लीडर बाणा साहिब थोरात साहिब यहांचा स्वागात जितंद्र जी मोगे करती ला समित्याना विननती करतो है या मंचार उपस्ति तसलेले आधर सहसराम जी कोरेटर साहिब आपन यच्च के पाटी लियांस स्वागत करावा और मुझे आज कापी खुशी हो रही है कि इस मंचा पर जो हमें फारेश दाइट एट के अंतरकत ग्राम सबा को और पेशा के अंतरकत हमारे आधिवशी को न्याई देने में महत्वा पूर्नी का भूमी का आधिने सुंदी जी की नेतरुतुआ में जो कमिटी थी उसमें के राजू थे उसमें जहराम रमेश साब थे इन्होंने ग्राम सबा को अधिकार दे के आज एक एक ग्राम सबा एक एक दो दो करोड का बाम्बू और तेंदू का काम करती है और उसकी मदद जो गाव को होती है उसका पूरा स्रिय कांग्रेस पार्टी सोन्य जी गांदी राउल जी गांदी जैराम रमेश और के राजू करें कि यहांचे विचारावर इनको मदद करने वाले आधर निया हमारे थिंग ट्यांक आधर निया के राजु साहिब यांचे स्वागत आधर निया सहसराम जी कलोटे साहिब हे पुष्प गुच्च देवन करती रस्मित आना विननती करतू अनि बाकी मान्य वरांचे आपन पुष्प गुच्च देवन आपले जे कार्य करते हैं सग्डेनी तन्चा पुष्प गुच्च देवन स्वागत करावा अशा परकार्ची विननती करतू आए इसके बाद यहांपे यहांचे प्रस्ताविक अकिल हाँ यहां नंतर इसके बाद हमारा पारंपारिक यहां आदिवासों का प्रती के चिन्ना है वो आधरनिया शिवाजिरा मोगे सहब बाड़ा सहब थोरा तोर लक्की जी जादव यहां आधरनिया राहुल जी को भेट करें ऐसे मैं बिननती करता हूं की यहां आधरनिया इसलिए और चाहिए ऊंद्धिक है अधरने के दो इस दो आधरने श्राइव को नहीं रहुल जी को आगे जोना है अधरने अरधरने दो और अधरने ते इस इस वाधने है आधर निया मोगे जी याना विननती करतो कि तेनी या कारकर्माचा प्रस्ता विक्करावा आधर निया सिवजिरा मोगे साथ अकिल भारती आधिवाशी कांग्रेच चे अद्धेक्ष राश्टी अद्धेक्ष आधिवाशी चे पहले माला वाते गांधी फेमिली ने अड्रेस करना रहा पहला कारक्रम है जो गांधी फेमिली का कोई व्यक्ति इतने बड़े आधिवाशी में आधर में अड्रेस कर nuggets कर रहा है और भाराज जोड़ो यात्रा के इसका हमको बहुत बहुत है पहले मालूम है सर यह बहुत फ्रीडम भाइटर हम उसको क्या महाराज करके नहीं पूछते सर फ्रीडम भाइटर और पच्चीस साल की उमर में बिर्टिस लोगों नहीं मारा है और कहने का मतलब है कि आदिवाशी पहले दीन से स्वात्यत्रता दीन के लिए स्वात्यत्रता के लिए लड़े इसका नमुना विर्शाजी मुंड़ा है तो आज वगवान विर्शाजी मुंड़ा की 117 जेहिंति हम मना रहे उस लक्षे में आप यहां पदा रहे मैं सबको बिनंति करता हूँ कि राहूल जी को टाला बजा के फिर से एक बार अभिवादें कीजिए सर देश में 12 कोड को उपर आदिवाशी है और यह आदिवाशी सर आपको माले में पुरेश को मानते है और खास करके गांधी फैमिल्यों को मानते है हमारी जान है गांधी फैमिल्यों सर आपके सामने ने सर हमेशा है हमारी देश भर के आदिवाशी की निष्टा रही है सर और यह दिन हम उस्सों करके मनाते है हम आपके सामने उस्सों मना रहे है सर सर यह देश में कई सर आइशी करंतिया हुई है जैसे मानगड में पंद्रा सु लोक मारे गए सर आदिवाशी लेकिन उसकी हिष्टी में कहीं है अभी राजिस्तान के मुख्यमंदे तीन बाद चिठी लिखे है केंद्र शासन को लेकिन उन्होंने कभी स्मारक बनाया नहीं ऐसी यह निती यह लोगों की है हमारे कहना सर की नोकर्या खतम कर दी तो कहने का मतलब है यह महाराज में तो कानून मना सर लेकिन कानून में परिशने बहुत कम होगा है लेकिन उल्टा सुटा करते हैं करके वो लोकर रह लेते हैं और इंडी जोल भी नहीं है और सकर भी कोट से ने करते हैं सर हमारी एक विनंती है कि देश के लिए वल हाई पावर कमिशन ने हमना चाहिए क्योंकि नेमा उसका दुरूब उचिले तो एक हाई पावर कमिशन ने चुरा लेके एक साल में उसका रिपोर्ट लेके जो हमारे टीयर लोग हर स्टेट में रहते उनकी सला लेके जो गलत कि भारत देश में आईसे एरिया था चोटा ना कुझा जा बिशा मुंडा रहे चे थे वहां ब्रिटिस लोगों का राज नहीं चलता था लोटे पर बंदुक लेकैं आते थे लेकिन हमारे लोग आदिवाषी लोग बढ़ाते थे करके अधिवाषी काज आता इसकी आइतियास काले लिखा लेकिन उसकी पॉप्लिस्टे ज्यादा रहे हुई सर हम बुझे चाहते हैं कि यह हमारा दुसरा विशे है सर हमारा आदिवाशी रेजिमेंट सर आदिवाशी रेजिमेंट ऐसा है सर आपके अपने देश में 28 इंफेंट्री रेजिमेंट है आधिवासी रेजिमेंट का आधिवासी रेजिमेंट है यहां को बना स्रिस्टों पैशे की जुर्णतने थोड़ा स्राब आप यह पुरा वरा से सार आप जो पद्यात्रा करें ने सार हम आधीवाषी लोग देवों तो कममानते हैं और हमहें हम ऐसा लगता है आप इतनी पद्यात्रा कर रहे हैं आप निशार का प्रसंद नहां है औ कि किस तराम मुद्धाय सर यह बिजब्र वाले अरेश सले हम को वनवाशी बोलते हैं सर K हम ये नहीं को ये बिजब्र नि डीन का महा थिखिए ना उनका क्या सोण किण त्रत Agricभी यह अरेस्ट वाले कोई पांटी ने बोले तरही है यह आरेसिट बीजीपाले सो बॉलते कुछको बोलते गिष्दिन ऐस्तरम स्कुल है और कभी-कभी वर्ट्रीज जुग बोलते हैं और क्या है हो पागल हो गयी वो यह बीजीपाले से आधिया पागल अच्पते हो आरे हम ब अको हमारा हिज़द करना चाहिए कानूरण रद करना चाहिए अईशा हमारी विलिंद्फ के सरा दूसरा सर ये अपने कही विशेश के आईशा है सर कि जो विशेश अपन देखने में आते हैं कि फौरेस राइट एक स्मशान भूमी को लेके अगर किसको परमिशन लेड किस ने लाया सोनिया जी गांदी ने लाया किससे लिए स्री पाधीयोची के लिए पारलिमेंटमें स्री पाधीयोची की लिए दोई से में कानून बना सर और दोई से में कानून बनने के बाद आज देश में की और सभी फेमिले- maton क्यांडि के नेений काहिए में構ड़ें देश में लखोंचों को यह अबी 2006 में हम कानून हैं अम को जमीन मिली झाइस इतना बड़ा कानून था यह हमारे विरोधक सुप्रेम कोर्ट हाई कोर्ट गए कॉंगरेस भी उत्ती ताकत सी लड़ी और कॉंगरेस की जीत हुई और आदिवाशी को लोखे कर जमीन मिली सर दुसरा एक विशह ऐसा है सर पेशा है सर हमारा दुरभाग्या ऐसा है यह विधर में 11 जिले और पूरे देश क में जब इंदराजी प्राइमिरिस्ट थी हमारे फार्चिले वसंत्रों एक मुख्यमंत्री हुआ करते है सर हमारे मद्दा संकते वह हम पाल लेके गए दो बर मिटिंग हुई मैडम सोनिया इंदिरा गंदी ने एक कमिटें यह क्या प्रॉब्लम चला आइसा कैसा हुआ घट यह महराष्ट में 58.60 और 59% आदिवासी होके बरे आदिवासी नहीं थे यह अमराहती जिले में यह वबासम में लाखो आदिवासी एक भी आदिवासी नहीं था तो यह कानून बना यह कानून को तोड़ने का काम इंदिरा गंदी ने बना एक कुटोड़ा 1976 में करके हम कि शत्रबंदे जब नश्ट वहाना तो हम अभी यह साल चैसर तहीं किया सर 18 सप्टेमबर इंद्राजी के याद में और वसंद्राजी ने हम जो जो मदेद की उनके याद में हर साल हम 18 सप्टेमबर को आदिवाशी मुक्ति दिन मना रहे सर बाद सर थुरा तुछ मीट काम में और हमेशा उस दिन को हम मनाते रहेंगे सर मैं अपना ज्यादा ना हमको एक विशे आइसा है सर वह जर आपको सम्मझ में आया सर बिल्टिस जमाने में हमको आदिवाशी कोड था हमको आदिवाशी धर्म कहला चेते देखो सर उसमें आइसा लिखायो 18 से 18 से तो 1901 के चलिस हमको एक बोलते थे कि आदिवाशी कोड था चैने अब बोलते थे आप बोलते थे एप आप बोलते थे फॉरस्टर बोलते दे ऐसा करें कि अभी 12 सौटे वह हमको कोड का लाईनिस नहीं तो 6 जो धर्म के है स्यंसे में हमारा सात्वा कोड होना चाहिए आदिवाशी धर्म है मैं आपको ज़्यादा टाइम न लेते हुए कभी कई पाइंटे में अभी कभी टाइम मिलेगा तो उसको जिरूर बोलगा सर मैं अपना एक करूंगा कि हम मुझे हमें पूरे विस्वा से गांधी फैमिली पर और आप पर बहुत विस्वा से आप जो करेंगे ना हमारे दिमाग में जाए इसी बास्ते नहीं थी वो भी गांधी फैमिली कॉंगरेस नहीं किये इतना बोलते हुए ये आईतियाशी क्षण है सर जब आप एक गांधी फैमिली का आदमी यहां आया हुआ है जो सो निसरग का एक प्रकाजा अशिरवाद है वो इस देश में अमुलागरा पदल करेगा और इस देश के करोन लोगों को नयाई दे करेंगा इसी विश्वास क साथ मेरे दोश अब समाप्त करता हूँ जय हिंद जय महाराश्चा दन्यवाद मोगे साथ इसके बाद में आदर निया इस प्रदेश के अद्देक्षा नाना वो पटोली जी संबोदीत करेंगे करांती सुर्य बगवान बिरसाम उंडा की करांती सुर्य बगवान बिरसाम उंडा की आज आपने आपले आप करांती सुर्य बगवान बिरसाम उंडा की जैनती साजरे करने साथी राज्यातुन अनि अनेक प्रांतातुन याठिकानी असंखे लोक अलिलियाज चा सग्यांच मना पसुन याठिकानी मी स्वागत करतो अनि विशिश करून अत्ताच मोगे सहबानी सांगीतल की अमचा अधिवसीच्या मदात योन बखवान मिर्शा मुणडास ची जहनती साजरी करने साथी स्वता रहुल गांदी इता हलेत अनि त्यचा अनन्द याठिकानी व्यच्त आपन सकभाने केला रहुल गांदी निक्षम टाया वाजुन जोरा स्वागत आपनसर्व पतम याठिकानी कराव अधनिया रहुल गांदी जी हमारे राज्य के प्रभारी एचके पाटिल जी हमारे CLP नेता बाला साथ थोराज जी हमारे राष्टिय अधिवसी सेल के अद्देख्ष सिवाजरा मोगे साथ इस कारेक्रम में उपसित हुए जिनने अधिवसी की हिद के लिए जब केंद्र में मंत्री थे रमेज जैराम जी उन्हें आधिवसी की अधिकार के लिए जो निरने लिया वो भी योगा योग भी इस कारेक्रम में उनको भी तालिया बजा कर उनका स्वागत करे क्योंकि हमारा अधिकार जो भगवान बिर्साम मुंडाजी जी की जो डिमांड थी उस समय की जल जमी जंगल यह हमारा है और इसका पूरा अधिकार हमें चाहिए तो भगवान बिर्साम मुंडाजी की मांग जो थी उस समय हमारी नेता सुनिया जी गांदी जी के नेतुत में जो डॉक्टर मन्मन सिंग साब की जिब सरकार बनी तो वो मांग को पूरा करने का काम जैराम रमेजी ने किया तो और मुझे याद है कि गड़चुली के अपने मेंडा लेका गाओ में जहां पर पूरा नक्षल मोमेंट है जहां पर जाने को लिए लोग डरते थे ऐसे गाओ में जाकर वहां पर आदिवासी के अधिकार देने का काम जैराम रमेजी ने दिया था इनको भी तालिया बजा ने आचाहिए आप लोगने इस कारेगर में उप विवासी की समझताओं का एक बड़ा चिठा दिया लेकिन ये प्रश्ण छुडाना है तो कॉंग्रेस की सत्ता हमें लाना ही पड़ेगा आज हम हमारे राज्य की बात करते हैं तो जितने भी सांसद है जो हमारे ट्राइबल सांसद है वह आज एक भी सिंगल कॉंग्रेस का सां सांसद नहीं है अगर हमारे अगर प्रश्ण चुडाना है तो हमें पार्लाने मेंट में किसकी सरकार बनाना पड़ेगा प्रदान मंत्री किसको बनाना पड़ेगा तो आज से यत्त्य हो गया कि आज हम भगवान विर्जा मुंडे जी की जैनती मना रहे हैं तो आज से यत्त उस तरह का भगवान विर्शा मुंडा जी के चरण में प्रात्ना करके जाएंगे और तब ही क्योंकि मैं आप लोगों को यही कहता हूं जिस रिजर्वेशन की बात हम लोग करते हैं उस रिजर्वेशन हमारा रहेगा की नहीं रहेगा यह तो प्रशन हमारे समने आके खड़ा हो गया जो देश में सरकार जो बनी है वो सरकार समान नागरी कानुन जो आना लाना चाहती है इसका मतलब है कि देश में कोई भी आरेशन की व्यवस्ता नहीं रहेगी और जहां पर आरेशन की व्यवस्ता नहीं रहेंगी जिस आधिवासी को वो लोग आज कई सालों से बनवासी बोलते हैं अहिद्धा में राम जी का मंदिर तो बना सकते हैं लेकिन बनवास में राम जी को जो लोगों ने बेजा था बनवास में बनवास में रहने वाले लोगों को उन लोगों ने क्या दिया आज भी उनको पनवासी बना के रखा है तुमारे मूग का निवाला तुमारे बच्चों का एजुकेशन तुमारे खेती की व्यवस्ता रोज खराप करने का काम शुरू हो गया और ऐसे समय में हम लोगों ने हम लोगों ने एक बात को समझना चाहिए कि बाबा साब अमेटकर जी ने जो हमारे लिए सविदान दिया है वो सविदान का रख्षन अगर कोन कर सकता है तो सिर्फ कॉंग्रेस कर सकती है और इसलिए आज हमारे सामने सबसे बड़ा प्रशन जो है देश के सविदान की रख्षा करना और इसलिए कन्या कुमारिस से कश्मिर तक राहुल गांदी जी जो पदयात्रा कर रहे हैं वो पदयात्रा का अर्थी वो है कि देश का तिरंगा सही सलामत रहे और देश का सविधान सही सलामत रहे देश का सविधान सही सलामत रहेगा तो हमारा आरक्षन उसमें बना रहेगा और हमारा आरेशन अगर बना रहेगा तो हम हमारा न्याय मागने के लिए हमारे लिए रास्ते खुले रहेंगे लेकिन जब सभीदानी खत्म हो जाएगा तो हमारे पास कुछ नहीं बचेगा जिस तरह से पगवान भिसाम उंडा जी ने उस समय के अत्याचारी हो या देश के हमारे आदिवासी हमारे सभी भाई बैन और हमारी वासाति हो वो आज एक साथ राहुल जी के साथ खड़े हो गए मुझे विश्वास है और ये खड़े होने का मतलब ही है कि मतों में उसका परिवर्तन होना चे इतना है मैं कहता हूँ मैं धन्यवाद देता हूँ और आज की राज्टी सुर्य भगवान विर्शाम उंडा की जैन्ती की बहुत-बहुत शुब कामना देता हूँ और मेरे दोश अप्पूरे करता हूँ धन्यवाद धन्यवाद पडोले साब इसके बद आज का दिन भी आती महत्वा पूर्ण है जीस तरह विर्शाम मुंडा जी जल जंगल जमिन और आदिवासी के लिए लड़े उसी तरह राहूल जी गांधी भी ओरी समेज आके आदिवासी का मियान गीरी में जो आदिवासी बसते थे उनको बचाने के लिए आंदोलन किया और प्लैंट रद्द करने तक की काम किये इसलिए आज का तिशे महत्वा पूर्ण बात है जल जंगन की बाद विर्शाम मुंडा जी भी करते थे और जल जंगन की बाद आदर निये राउल जी भी करते है इसलिए मैं बिंती करता हूँ राउल जी को कि आप हमारे इन तमाम आदिवाशियों को मारगर दर्शन करें उनको संबोधीत करें स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिश नेता कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता आदिवासी भाईयों और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार आज बगवान बिर्शा मुन्डा जी की जयन्ती है और आपने मुझे भाशन देने का मौका दिया ऐसे दिन पर आपने मुझे बोलने का मौका दिया इसके लिए मैं आप सबका बहुत अभारी हूं और दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं ये कोई मामूली दिन नहीं है बिर्शा मुन्डा जी अंग्रेजों से लड़े और 24 साल की आईउ में अंग्रेजों ने उनकी हत्या की जो भी उन्होंने करना था वो उन्होंने 24 साल में कर डाला लोग लंबी जिन्दगी जीते हैं 60, 70, 80 साल जीते हैं तब भी जो इन्होंने 24 साल में कर डाला वो नहीं कर पाते हैं आज भगवान विर्शा मुन्डा जी की सोच पर आक्रमन हो रहा है स्टेज से आपने भाशन सुने एक तरफ से नहीं हो रहा है चारों तरफ से उनकी सोच पर उनकी यादगाश पर RSS और BJP आक्रमन कर रहे हैं दो तिन उधारन आपको देना चाहता हूं जब मैंने भाशन शुरू किया मैंने आपको आदिवासी भाई बेहन कहा कहा नहीं कहा कहा ना आदिवासी का मतलब क्या है आप में से कोई बता सकता है बताओ नहीं आदिवासी का मतलब क्या होता है जो जो सबसे पहले था सभी बात है जो हिंदुस्तान में सबसे पहले था इसका मतलब है कि हिंदुस्तान का जो ओरिजिनल ओनर है बात समझाएं ओरिजिनल मालिक जो है वो आदिवासी है इस शब्त का ये मतलब है इसका मतलब अगर ये जमीन आपकी थी मैं सिर्फ महाराश्टाक ब्यात नहीं कर रहा हूँ जिसको हम भारत माता कहते है ये पूरा का पूरा देश इस देश में सबसे पहले आप आए थे मतलब सबसे पहले आपका हक बनता है अब देखे ये क्या चालाकी कर रहे है ये कहते हैं आप आदिवासी नहीं हो आप सबसे पहले नहीं थे नाम बड़ला है मगर ये मामूली चीज नहीं है ये बहुत गहरी चीज किये है इनोंने और भगवान बिर्सा मुंडा जिस चीज के लिए लड़े उसी चीज पर वो आक्रमन कर रहे हैं भगवान बिर्सा मुंडा जी नहीं कहा हैं ये हमारी जमीन हैं हम ओरिजिनल मालिक हैं इसलिए 24 साल के आयू पर वो शहीद हुए अब बीजेपी के लोग कहतें नहीं वहिया आप आदिवासी नहीं हो आप वनवासी हो वनवासी का मतलब नहीं आप गाउं में नहीं रह सकते आप शहरों में नहीं रह सकते आप कॉलेज उनिवर्सिटी में नहीं जा सकते आप हवाई जाज में नहीं उड़ सकते आपको तो बस जंगल में रहना है अभी ठेहरिए तालिमत बजाईए अब देखिए अगर आप हिंदुस्तान 1000 साल पहले आते 3000 साल पहले आते तो पूरा हिंदुस्तान जंगल था 50 साल पहले आप हिंदुस्तान को देखते काफी जंगल थे और आज आप हिंदुस्तान को देखते हो जंगल कम होता जा रहा है सही बात गल्थ बात सही है और आज से 20-30-40 साल बाद जंगल आपको दिखेगा ही नहीं गायब हो जाएगा तो ये आपसे ये कह रहे हैं कि आपको कोई हक नहीं मिलना चाहिए जब जंगल गायब हो जाएगा तो वन वासी का कोई हक नहीं बचेगा ये हैं इनका मतलब ये आपसे कह रहे हैं कि ये जमीन आपकी नहीं है और आपकी कभी नहीं रही और कभी नहीं होगी आप तो जंगल के हो हम कह रहे हैं कि आप ओरिजिनल मालिक हो ये पूरा देश आपका था और आपसे ये देश लिया गया तो अगर आपसे ये देश लिया गया तो आपको कुछ देना भी है क्या देना है आपके हक देने है शिक्षा देनी है स्वास देना है और देश का जो धन है उसका भाग आपको देना है तो पहली बाद ये है फिर आदिवासियों की दलितों की पिछणों की अल्प स्यंक्षक्यों की कैसे मदद होती है कैसे रक्षा होती है हिंदुस्तान में यहाँ पर युवाय है बताओ सबसे बड़ा आपकी रक्षा कौन सी चीज़ करती है यह देखो सविधान सब जानते हैं सविधान किस ने बनाया बाबा साहिब हम बेटकर जी ने बदाया कॉंग्रेस पार्टी ने उनके साथ मिलकर बनाया उस समय बीजेपी के नेताओं ने क्या कहा सविधान की कोई ज़रुवत नहीं है सविधान बेकार चीज़ है और यह हर रोज सविधान पे आकरमन करते हैं क्योंकि यह इस बात को मानने को त्यार नहीं है कि इस देश में दलितों को पिछणों को आदिवासियों को गरीबों को हक मिलना चाहिए मानने को त्यार नहीं है तो आपसे शिक्षा चीनेंगे स्वास चीनेंगे जो पब्लिक सेक्टर होता था उसको बंद करेंगे मुझे आप बताओ आपके जो बच्चे हैं प्राइविट स्कूल में पैसा दे सकते हैं क्या नहीं दे सकते न तो अगर सरकारी स्कूल सब बंद कर दिये जाएं तो आपके बच्चों में क्या होगा पढ़नी पाएंगे अनपढ़ रहेंगे पाइदा किसका बीजेपी का तो तो वो शिक्षा के सिस्टम पर आक्रमन करते हैं अच्छा जो प्राइविट हस्पताल होता है किसे को दिल का दौरा पढ़ता है कैंसर हो जाता है सब को होता है आपके लोग उसमें जा सकतें क्या नहीं जा सकते तो अगर सरकारी हस्पताल सब बंद कर दिये और पूरा का पूरा प्राइविट कर दिया तो नुक्सान किसका गरीबों का आदिवासियों का दलितों का पिछणों का जहां भी ये राज करते हैं आप देख लीजे शिक्षा के सिस्टम को प्राइविट हातों में दे देते हैं हस्पतालों को प्राइविटाइज कर देते हैं अच्छा तीसरा रास्ता जिसको हम पब्लिक सेक्टर कहते हैं पब्लिक सेक्टर में आपके लोग जा सकते हैं सारी की सारी पब्लिक सेक्टर की कंपनियां ये प्राइविटाइज कर रहे हैं अपने ही दो तीन मित्रों को दे रहे हैं तो रोजगार का रास्ता बंथ शिक्षा का रास्ता बंथ बिमार हुए तो हस्पताल बंद और पिर आपसे कहते हैं बहिया देखो हिंदुस्तान की बात मत करो आप लोग वनवासी हो बात करनी है तो जंगल की करो जंगल में हक किस ने दिया? कॉंग्रेस पार्टी ने दिया फॉरेस्ट राइट और पैसा कौन लाए? कॉंग्रेस पार्टी लाई और बीजेपी क्या कर रही है? आपको कहती है आप वनवासी हो और फिर जो आपका हक बनता है वो भी चीन लेती है ये सिर्फ आप पर आक्रमन नहीं है देश पर है मगर ये जो बिरसम ये भाईया जोड़ा जंडा थोड़ा जंडा हिला जोड़ा मुझे ये दिखे ये ये जो बिरसम उंड़ा जी है इन पर ये आक्रमन करने इनका अपमान हो रहा है तो सबसे जरूरी बात समवियान की रक्षा आदिवासियों को शिक्षा उनके हक उनकी जमीन इससे बिना आपका काम नहीं होने वाला है और ये लड़ाई सिर्फ कॉंग्रेस पार्टी लड़ती है और मैं ये भी कह देता हूँ स्टेट से कह देता हूँ कॉंग्रेस पार्टी लड़ती है मगर और मजबूती से लड़नी चाहिए ये मैं आपसे कहना चाह रहा था आकरी बाद देखिए विर्सा मुंडा जी भगवान विर्सा मुंडा जी 24 साल की आयू पर शहीद हो गए अंग्रेजों ने उन्हें जमीन देनी की कोशिश की धन देने की कोशिश की उनको खरीदने की कोशिश की भगवान विर्सा मुंडा जी ने कहा नहीं मुझे तुमारा धन नहीं चाहिए मुझे जमीन नहीं चाहिए मुझे खरीदा नहीं जा सकता मुझे अपने लोगों को हक दिलवाना है मतलब अंग्रेज उस टाइम के सुपर पावर थे दुन्या में सबसे बड़ी शक्ती थी और 24 साल के विर्सा मुंडा जी ने उनका मुकाबला किया और एक इंच पीछे नहीं हटे और उनकी हत्या कर दी उनको शहीद कर दिया गया यह आपके चिन है यह आपको रास्ता दिखाते हैं अब देखिए बीजेपी के चिन को देखिए सवरकर जी दो-तीन साल उनको एंडमन में बंद कर दिया उन्होंने चिट्टी लिखनी शुरू कर दी हमें माफ कर दो जो भी हम से चाते हो ले लो बस मुझे जेल से निकाल दो सवरकर जी में और भगवान बिर्सा मुंडा जी में फरक देखिए 24 साल में ये शहीद हो गए आदिवासियों के लिए सिर्फ आदिवासियों के लिए हिंदुस्तान के लिए अंग्रेजों के खिलाफ खड़े हो गए और दूसरी तरफ सवरकर जी जिनको वीर कहते हैं वीर सवरकर कोई मुझे बता रहा था कि उन्होंने अपने बारे में एक किताब लिखी लोगों को बताया नहीं कि उन्होंने लिखी है एक किताब लिखी दूसरे नाम से लिखी कि सवरकर कितने वीर हैं और अंग्रेजों से पेंशन लेते थे अंग्रेजों से पेंशन लेते थे अंग्रेजों के लिए काम करते थे कॉंग्रेस के खिलाफ अंग्रेजों के साथ काम करते थे और दो तीन साल पाँच साल में जेल के बाद सच्चे सवरकर जी पूरे देश को दिखे चिठिया लिखी और अंग्रेजों ने कहा आजाओ हिंदुस्तान के खिलाफ हमारे साथ काम करो सवरकर जी ने हाज जोड़े कहा हाँ जी मैं हाजर हूँ जो भी आप मुझसे चाहतों मैं करूँगा यह है आपके भगवान में आपके नेता और उनके नेता में फरक और मैं हर आदिवासी युवा से कहना चाहता हूँ यह देखिए यह आपको रास्ता दिखाते हैं इनका रास्ता आपको कभी नहीं छोड़ना है और दूसरी बात आप वनवासी नहीं हो आप आदिवासी हो और आप उरिजिनल मालिक हो इस देश के बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन बहुत बहुत धन्यवाद राउल जी अधरनिया आपने दोजार आठ में जो किसान था आत्मत है किया था उनके विद्वा पत्नी को आपने काफी मदद कीती उसके एक हिच्चा है कि राउल जी ने वो स कलावती परशुदाच बादूर कर जी यहाँ विद्वा है जिनको आपने मदद कीती वो आपका शुक्रियादा करना चाहती है कलावती परशुराँ बादूर कर है जांचे पत्ती चा निदन जालो हता अनि त्या मदे राउल जी नी लोक सबे मदे प्रश्न उपस्तित करोन हां मुद्दा लाउन धरला होता यहांचा सत्कार तसेच शंकरलाल बोडाग जी राजस्थान वरून आलेले आहेत ते आधरनी राउल जीना पगडी गालून त्यांचा स्वागत करतील त्यास प्रकारे कुसुमताई अलाम है आमचा गड़्चुली तिल आधिवाशिक कवी तिल यांचा पुष्प गुच्च देऊन स्वागत करतील ते दे बाई एक आज अतिशा है इतियासिक अशाप्रकार्चाशन आधिवाशिंचा इतियासा मदे शुवर नाक्षरानी लीला जाहिल अशाप्रकार्चाशन जित राउल जीनी सता मानला की आमी आधिवासियाओत आमी वन वसिनाओत हाभ फार मोटा चप्रा का है या RSS अनि BJP वालन साथी अनि BJP वालन साथी